अगर आप बिजनेस में एक्सपेंशन करना चाहते हैं और आपको funding की जरूरत है, धीरूभाई अंबानी ने भी यही किया था। जब उन्होंने कंपनी को बनाने का निर्णय किया तो अपने गांव पब्लिक में बहुत सारे लोगों के साथ फ्रॉड किया, पैसा इकट्ठा किया और गोल हो गए, आउट ऑफ इंडिया चले गए। अप्रूव्ड नहीं है ना, तब तक आप crowdfunding मांग नहीं सकते, गवर्नमेंट का रूल है। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom, pan India. दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, हम लोग एक्सपोर्ट भी करते हैं और आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम और डीलरशिप शोरूम है और ये नेटवर्क तेजी से बढ़ता जा रहा है। लेकिन अगर आप ध्यान दें तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये बिजनेस मैंने स्मॉल स्केल से शुरू किया था और देखते ही देखते एक लार्ज स्केल कंपनी बनकर तैयार हो गई। इसके पीछे एक बहुत बड़ा सीक्रेट भी है जो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। किसी भी बिजनेस को एक्सपेंशन पर ले जाने के लिए ना funding की जरूरत पड़ती है और मैं जानता था कि इन्वेस्टर से funding कैसे ली जा सकती है और इन्वेस्टर की funding से मैंने बिजनेस में एक्सपेंशन हासिल किया और एक्सपेंशन करने के बाद अपनी ही इक्विटी अपने इन्वेस्टर को प्रीमियम देकर वापस खरीद ली। आज मेरी कंपनी का मैक्सिमम शेयर 98 पॉइंट समथिंग परसेंट शेयर मेरे पास है। अब प्रश्न ये उठता है कि एक स्मॉल स्केल बिजनेस ओनर या एक स्टार्टअप या एक वो व्यक्ति जो बिजनेस में एक्सेलरेशन करना चाहता है वो किस तरह से बिजनेस में funding ले और funding लेकर अपने बिजनेस को नेक्स्ट लेवल लेकर जाए। आज का विषय है how to get funding for expansion of business. Business में funding कैसे लें, इस बात को समझने से पहले आपको यह पता होना जरूरी है कि funding के तरीके क्या हैं, जरिए क्या क्या हैं। तो बिजनेस में funding का सबसे पहला तरीका है एंजल इन्वेस्टर। एक ऐसा इन्वेस्टर जो आपके बिजनेस के प्लान पर, बिजनेस के स्टार्टअप पर, बिजनेस के प्रपोजल पर स्टार्टिंग से आपके बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हो जाए और सीड कैपिटल आपको दे ताकि आप बिजनेस का सेटअप करना शुरू करें। तो एंजल इन्वेस्टर से हम इन्वेस्टिंग लेकर अपने बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं। लेकिन प्रश्न ये उठता है कि एक स्मॉल स्केल बिजनेस ओनर इन इन्वेस्टर्स को ढूंढे कहां पर, इसका जवाब भी मैं इस वीडियो के एंड में आपको देने वाला हूं। दूसरा जो मेथड है वो है वेंचर कैपिटलिस्ट। आज बहुत सारे बिजनेस ओनर जिनका बिजनेस अपार सफलता पर है, उनके पास एक्स्ट्रा कैपिटल होती है और वो कैपिटल कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करते हैं। वो बहुत सारे ऐसे स्मॉल स्केल बिजनेस ओनर को देख रहे होते हैं जिनको पैसे की जरूरत है, उनके साथ वेंचर करते हैं, मतलब एक तरह से पार्टनरशिप करते हैं, इक्विटी लेते हैं और जिस तरह से उन्होंने अपने बिजनेस को ग्रो किया था ना, वही मेथड, वही फार्मूलाज, वही टेक्निक वो उनके बिजनेस में लगाकर उनको भी ग्रोथ के ऊपर लेकर जाते हैं और आने वाले समय में अपनी इक्विटी को बेचकर अच्छा प्रीमियम कमाकर बाहर हो जाते हैं। तो वेंचर कैपिटलिस्ट से भी हम लोग funding ले सकते हैं। उसके अलावा प्राइवेट फाइनेंस, आज बहुत सारी एनबीएफसी कंपनीज हैं, NBFC non banking finance corporations हैं, जो इन्वेस्टर्स के रूप में हर उस बिजनेस में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हो जाते हैं जिसमें ग्रोथ की संभावना है, या कई बार उनको लोन दे देते हैं ताकि फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाए, क्योंकि उनको लोन जो है ना पास्ट परफॉर्मेंस के आधार पर मिलना चाहिए था और कोई बैंक दे नहीं रहा था, तो एनबीएफसी ने उनको लोन प्रोवाइड कर दिया। इसके अलावा नेक्स्ट जो तरीका है, फ्रेंड्स एंड रिलेटिव से पैसा उधार लेकर भी बहुत सारे लोग बिजनेस का एक्सपेंशन करते हैं। उन्हें पता है कि ना तो बैंक लोन दे रहा है ना कोई इन्वेस्टर मिल रहा है, तो उनके जो जानकार लोग हैं, उनके करीबी लोग हैं, उनके फ्रेंड्स हैं, उनके रिलेटिव हैं, उनके फैमिली फ्रेंड्स हैं, उनसे बातचीत करके उनसे कुछ पैसा उधार लेकर बिजनेस में एक्सपेंशन करते हैं और जब वो पैसा कमा लेते हैं तो उसके बाद उनका पैसा पे कर देते हैं। यहाँ पर पैसा लो रेट ऑफ इंटरेस्ट पर भी मिल जाता है और कई बार बिना इंटरेस्ट के भी मिल जाता है। तो फ्रेंड्स एंड रिलेटिव, इसके अलावा कुछ लोग बैंक लोन लेकर भी अपने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर लेकर जाते हैं। पर प्रॉब्लम क्या है, जब बिजनेस को एक्सपेंड कर रहे होते हैं ना, तो यहाँ पर जरूरत होती है लिक्विडिटी की, और बैंक लोन अगर आपने लिया है तो बार बार आपको ईएमआई पे करनी पड़ेगी, जिसमें आपका प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट अमाउंट कटता है। तो यहाँ भी एक छोटी सी प्रॉब्लम हो सकती है। और क्या तरीका है, लोन अगेंस्ट सिक्योरिटी। कई बार क्या होता है, कई बिजनेस ओनर के पास ना ऐसी प्रॉपर्टीज है जिनके अगेंस्ट में वो लोन ले सकते हैं, ऐसी एसेट्स है जिनके अगेंस्ट में लोन ले सकते हैं, या अपने ही बैंक से ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी ले सकते हैं। वो भी एक तरह का लोन होता है, वो भी इन्वेंट्री के आधार पर, अपने स्टॉक के आधार पर या अपने एसेट्स के आधार पर। ये कुछ तरीके होते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट तरीका होता है ना, जो बिल्कुल यूनिक है, वो है crowdfunding. अब प्रश्न ये उठता है crowdfunding होती क्या है? फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, crowdfunding का मतलब है कि किसी एक व्यक्ति, एक संस्था, एक ऑर्गेनाइजेशन या एक इन्वेस्टर से पैसा ना लेकर, लोन ना लेकर हम ओपन पब्लिक से पैसा मांगना शुरू कर देते हैं। जिस तरह से बड़ी-बड़ी लिमिटेड कंपनीज अपना आईपीओ लाकर इन्वेस्टर्स को शेयर बेचकर पैसा इकट्ठा करती है, ठीक लगभग उसके मिलते जुलते तरीके से हम लोग crowdfunding कर सकते हैं। अब crowdfunding के बहुत सारे अच्छे एग्जाम्पल देखे जा सकते हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि crowdfunding के लिए अगर आप जा रहे हैं तो आप crowdfunding किस बिहाफ पर मांगेंगे? आप बताएंगे कि ये कंपनी का सेटअप मैंने किया, इस कंपनी में मैंने इतना प्रॉफिट कमाया, अगले एक साल, तीन साल, पांच साल और दस साल का मेरा प्लान ये है और उस प्लान को अचीव करने के लिए मुझे funding चाहिए, लेकिन मैं किसी एक इन्वेस्टर से लेना नहीं चाहता, ओपन पब्लिक से मैं funding लेना चाहता हूं। और इस funding का इस्तेमाल आप कैसे करेंगे इसके बारे में भी बताना बहुत जरूरी है। आप बताते हैं crowdfunding के माध्यम से कि हम सबसे पहले बिजनेस का सेटअप करेंगे अच्छे लेवल पर, जो भी आप बिजनेस कर रहे हैं उसका ऑटोमेशन है या पूरा सिस्टमेटिक इंडस्ट्री के रूप में आप उसको सेट करेंगे, आप इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे, आप फैक्ट्री सेटअप डेवलप करेंगे, आप प्लांट एंड मशीनरी डेवलप करेंगे ताकि आप मैन्युफैक्चरिंग अच्छे तरीके से कर पाएं, टूल्स एंड इक्विपमेंट्स खरीदेंगे, रॉ मटेरियल खरीदेंगे, ये सब चीज करेंगे आप सेटअप पर। उसके बाद एक्सपेंशन के लिए आप क्या करेंगे, अपने डिस्ट्रीब्यूशन का नेटवर्क बनाएंगे, फ्रेंचाइजी नेटवर्क बनाएंगे, dealership network, sales network, distribution channel partner आप बनाएंगे। ये पहला तरीका हुआ कि जहां पर हमने बताया कि अगर हम crowdfunding लेंगे तो भविष्य में जो भी इन्वेस्टमेंट हमारे पास आ जाने वाली है, भविष्य में उसको इस तरह से इन्वेस्ट करेंगे। और कहां इन्वेस्ट करेंगे, आप इन्वेस्ट करेंगे ब्रांडिंग पर। फ्रेंड्स, किसी भी बिजनेस का जो आधार होता है ना, वो सेल होती है, और सेल ज्यादा तभी हो सकती है जब आपकी ब्रांडिंग एंड मार्केटिंग अच्छे से हो। तो funding लेने के बाद अगर आपने इंफ्रास्ट्रक्चर और सेटअप सब कुछ बना भी लिया तो भी आप ज्यादा सेल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सेल करने के लिए मार्केटिंग की जरूरत है। अच्छा प्रोडक्शन सेटअप केवल तभी चल पाएगा जब अच्छी सेल होगी। तो आप क्या करेंगे, ब्रांड पोजिशनिंग करेंगे मार्केट में, ताकि लोग आपके ब्रांड पर विश्वास करें और आपकी कंपनी से प्रोडक्ट खरीदने के लिए तैयार हो जाएं। ब्रांड अवेयरनेस फैलाएंगे ताकि आपके ब्रांड की इक्विटी बढ़ती जाए। मार्केटिंग करेंगे, ऑफलाइन मार्केटिंग है, ऑनलाइन मार्केटिंग है, डिजिटल प्लेटफॉर्म के जरिए मार्केटिंग हो गई ऑफ ऑनलाइन मार्केटिंग में, ऑफलाइन में होर्डिंग बोर्ड्स, यूनिपोल्स, आप देखते हैं सड़क पर बहुत बड़े बड़े एडवर्टीजमेंट्स लगे होते हैं, टीवी, एफएम, रेडियो, जितने भी तरीके हैं आप हर तरह से मार्केटिंग करेंगे, किसी न किसी ब्रांड एम्बेसडर को हायर करेंगे और अपने बिजनेस में एक ऐसी इक्विटी बना लेंगे कि आपका नाम बाजार में बिकना शुरू हो जाएगा। ये सारा crowdfunding में हम बताते हैं कि हम ये सब कुछ कर पाएंगे। कई ऐसे एग्जाम्पल हैं जिसमें लोगों ने crowdfunding ली और crowdfunding के बिहाफ पर उन्होंने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले गए और बहुत सारे लोगों को थोड़ी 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 इक्विटी दी ताकि कोई भी व्यक्ति कंपनी को कंट्रोल भी ना कर सके और पैसे का सही तरीके से आप इस्तेमाल कर सके। एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है ग्रीन बे पैकर्स, इकलौती फुटबॉल टीम है जिसने फैंस को हिस्सेदार बनाया, पांच लाख से ज्यादा शेयर धारक बना डाले उन्होंने। उन्होंने कहा कि जो हमारी कंपनी है, जितने भी हमारे प्लेयर्स हैं, उनकी जो पूरी टीम है, वो छोटे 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 शेयर अपने शेयर होल्डर्स को देने लगे और पांच लाख शेयर होल्डर से जो पैसा इकट्ठा हुआ उससे अपनी क्रिकेट टीम को चलाया और बाद में जब प्रॉफिट कमाया तो उसका डिविडेंड, लाभांश, प्रॉफिट का हिस्सा अपने सभी शेयर होल्डर को डिक्लेयर कर दिया। आज कई ऐसे एग्जाम्पल हैं जहां पर ये देखा जाता है, एक मूवी भी इस तरह से बनी कि जहां पर गांव के लोगों से पैसा इकट्ठा किया गया और इकट्ठा करने के बाद मूवी बनाई। इसकी वजह से मूवी का फुटफॉल भी बहुत ज़्यादा हुआ, व्यूअर्स बहुत ज़्यादा हुए क्योंकि उन लोगों का पैसा लगा हुआ है उसमें, और जो प्रॉफिट आया उसमें डिविडेंड उन गांव वालों के साथ बांट दिया। धीरूभाई अंबानी ने भी यही किया था। जब उन्होंने कंपनी को बनाने का निर्णय किया तो अपने गांव के लोगों से funding मांगी। इसी funding को हम crowdfunding कहते हैं। लेकिन पहले के तरीके में क्या होता था, लोग अपनी विश्वसनीयता के आधार पर, अपने ब्रांड के आधार पर या अपनी मार्केट वैल्यू के आधार पर लोगों से पैसा मांगते थे और थोड़ा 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 पैसा लोग उनको दे देते थे और बिजनेस करना शुरू हो जाता रहा। लेकिन आज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसके लिए पूरा सिस्टम डेवलप किया है। अगर आपको crowdfunding चाहिए तो आपको बायलॉज को फॉलो करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोग फ्रॉड करके निकल जाते हैं। पब्लिक में बहुत सारे लोगों के साथ फ्रॉड किया, पैसा इकट्ठा किया और गोल हो गए, आउट ऑफ इंडिया चले गए या बिजनेस वाइंड अप करके चले गए या अंडरग्राउंड हो गए। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ नियम बनाए। नंबर वन, अगर आप अपनी बिजनेस में crowdfunding लेना चाहते हैं तो पहली बात आपकी एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी होनी चाहिए और उसकी ऑथराइज कैपिटल होनी चाहिए। मिनिमम टेन लाख की आपकी ऑथराइज कैपिटल होनी चाहिए। अब ऑथराइज कैपिटल का मतलब है कि आप दस लाख की कैपिटल इकट्ठी कर सकते हैं बिजनेस का शुभारंभ करने के लिए। उसके बाद आपने निकाला कि भाई ठीक है, मेरी कंपनी की दस लाख रुपए की हमारी ऑथराइज कैपिटल है, तो हमने एक लाख शेयर इशू कर दिए और एक लाख शेयर में जो इक्विटी शेयर है दस रुपए का एक हो गया। ध्यान से समझिएगा, एक लाख शेयर दस रुपए का एक, तो आपकी दस लाख की कैपिटल हो गई। अब दस लाख की कैपिटल को जुटाने के लिए आपने क्या प्लान बनाया कि आपने बिजनेस का प्रपोजल बनाया कि पहले साल इतना प्रॉफिट है, अगले दो साल बाद एक्सपेंशन करेंगे तो यहां पहुंचेंगे, तीन साल बाद यहां, पांच साल बाद यहां और दस साल यहां। दस साल तक का आपने पूरा प्लान बनाया और बताया कि भविष्य में मेरी कंपनी की जो ग्रोथ रेशियो है अगर वो इसी तरह से बढ़ती गई तो फ्यूचर प्रोजेक्शन में जाकर मेरी कंपनी की वैल्यू सौ से दो सौ करोड़ रुपए हो जाएगी। ये कुछ भी अमाउंट हो सकता है, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, एक सौ बीस, कोई भी अमाउंट हो सकता है। और भविष्य में जब आपकी कंपनी की इतनी वैल्यू हो जाएगी तो आज आप पब्लिक को ऑफर कर रहे हैं twenty percent equity of the future value. मतलब भविष्य में जो आपकी वैल्यू मान लेते हैं सौ करोड़ रुपए है, तो इस सौ करोड़ की जो फ्यूचर वैल्यू है, मतलब आज से पांच साल बाद आपकी वैल्यू होगी, उसका बीस परसेंट आप पब्लिक को इशू कर रहे हैं। तो इसका मतलब बीस करोड़ रुपए, अगर ये सौ की जगह दो सौ है तो चालीस करोड़ रुपए की इक्विटी आप पब्लिक से मांग रहे हैं। कोई व्यक्ति एक शेयर ले रहा है, कोई दो ले रहा है, कोई दस ले रहा है, कोई बीस ले रहा है, कोई पचास ले रहा है। मैंने भी इस फार्मूले का इस्तेमाल किया था। मेरी ही इंडस्ट्री में जितने भी लोग थे, मेरे बिजनेस एसोसिएट थे, मेरे पार्टनर थे, मेरे फ्रेंड्स थे, मेरे रिलेटिव्स थे, मेरे नोन पर्सन थे, उनके लिए मैंने एक शो ऑर्गेनाइज किया और वहाँ पर उनको बताया ऐसे ऐसे मैं कंपनी फॉर्म करने जा रहा हूँ और मुझे पैसे की ज़रूरत है और आने वाले समय में मैं आपको प्रीमियम के साथ पैसा लौटा दूंगा। क्योंकि यहाँ पर ट्रस्ट एंड फेथ था, इसलिए लोगों ने मेरे साथ इन्वेस्ट किया और जब मैंने अच्छा प्रॉफिट वॉल्यूम जनरेट किया तो सबको प्रीमियम वैल्यू पर उनका अमाउंट पे करके अपनी इक्विटी को वापस ले लिया। तो यही वो तरीका है। लेकिन इसके लिए इंपॉर्टेंट बात क्या है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये कहती है तो ऐसा तो कोई भी व्यक्ति कर सकता है, जो भी लोगों को प्रभावित कर सकता है वो कोई ना कोई प्लानिंग बनाकर पैसा इकट्ठा करके मार्केट से गोल हो जाएगा। इसका एक तरीका है, और तरीका क्या है कि सबसे पहले आपकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी हो, आपके बिजनेस का वायबल बिजनेस मॉडल हो, एक ऐसा बिजनेस मॉडल हो जिस मॉडल पर आप अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो, जिसके भविष्य में आगे बढ़ने की संभावना हो। ऐसा ही नहीं कि कोई नकली प्लान बनाया कि भविष्य में दस गुना हो जाएगा, बीस गुना हो जाएगा, सौ गुना हो जाएगा, ऐसे कभी भी वायबल प्रोजेक्ट नहीं होता। इस वायबल प्रोजेक्ट के लिए क्या जरूरत है वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। और आपका एक ऐसा नेटवर्क हो जिनसे आप crowdfunding मांग सकें। जैसे मान लीजिए हमने कोई सेमिनार ऑर्गेनाइज किया और वहां पर लोगों को बताया ये मेरा बिजनेस प्लान है, आप छोटे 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 शेयर्स मुझसे ले लीजिए, मेरी कंपनी में इन्वेस्ट कीजिए और तीन साल बाद मैं आपको इतना पैसा देने वाला हूं, या इतनी इक्विटी का प्रीमियम देने वाला हूं, या होने वाले प्रॉफिट में आपको प्रॉफिट का डिविडेंड देने वाला हूं, प्रॉफिट का शेयर देने वाला हूं। तो उसके लिए जरूरत क्या है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा कि आपकी कंपनी एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी होनी चाहिए, कंपनी के पास एक प्रॉफिटेबल बिजनेस मॉडल होना चाहिए जो वर्तमान में प्रॉफिट कमाने की संभावना रखता है और आगे बढ़ने की जो संभावना है वो उसी रेशो में बढ़ती जाएगी। अब जो वैल्यूएबल प्रोजेक्ट प्लान है वो तीन साल के लिए, पांच साल के लिए, दस साल के लिए, पंद्रह साल के लिए क्या आपका प्लान है। और जब आप ये प्लान बना लें, कहते हैं ना कि प्लान पेपर पे तो कोई भी व्यक्ति बना सकता है, पर वो प्लान अप्रूव होगा या नहीं वो इस बात पर निर्भर करता है कि आपने आरओसी का अप्रूवल लिया या नहीं। आप आरओसी का अप्रूवल लें, एक तरह से आरबीआई से रजिस्टर्ड वैल्यूअर होते हैं जो आपके इस प्लान को वैल्यू कर देते हैं। हाँ, जो आपने प्लान बनाया वो बिल्कुल एक्यूरेट है, वो उसी तरीके से आगे बढ़ेगा। जैसे बिल्डर्स प्लान बनाते हैं ना कि हम इतनी बिल्डिंग बनाएंगे, इतने फ्लैट्स बनाएंगे, ये पार्क है, स्विमिंग पूल, तो रेरा का सर्टिफिकेट उनको लेना होता है। ऐसे ही आरओसी का सर्टिफिकेट अप्रूवल आपके पास होना चाहिए और कोई भी एक सर्टिफाइड वैल्यूएटर अपॉइंट होना चाहिए जो आरबीआई या आईबीबीआई से अप्रूव्ड हो, वो आपके इस प्लान को अप्रूव करेगा।
है ना। जब तक आपका प्लान अप्रूव्ड नहीं है ना, तब तक आप crowdfunding मांग नहीं सकते, गवर्नमेंट का रूल है। पहले तो होता था, कोई नियम कानून था नहीं, तो लोग funding मांग लेते थे। तो यहां पर आपके पास आरबीआई या आईबीबीआई का अप्रूव्ड जो वैल्यूअर है वो आपके प्लान को, प्रोजेक्ट को अप्रूव करेगा कि आपने बिल्कुल ठीक प्रोजेक्ट बनाया है, वाइबल प्रोजेक्ट है, प्रॉफिटेबल है। और उसके बाद आप 200 से ज्यादा नंबर ऑफ शेयर नहीं बना, शेयर होल्डर नहीं बना सकते। मतलब आपको जितनी भी funding चाहिए ना, आप उस हिसाब से बिजनेस प्लान बनवाएं, प्लान को अप्रूव कराएं और अप्रूव कराने के बाद आप मैक्सिमम एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में 200 शेयर होल्डर बना सकते हैं उनकी प्रीमियम वैल्यू पर। तो ये वो तरीका है जिससे हम आसानी से अपने बिजनेस का प्लान बनाकर, प्लान को फ्यूचर प्रोजेक्शन के हिसाब से आगे बनाकर और उसको अप्रूव कराकर जब ओपन पब्लिक से पैसा मांगना शुरू करते हैं तो छोटे-छोटे इन्वेस्टर आपकी कंपनी में पैसा इन्वेस्ट करते हैं और आपके पास crowdfunding आती है। वो funding आप अपने बिजनेस के एक्सपेंशन पर यूज कर सकते हैं जिस तरह से आपने प्लान में बताया था। इसके अलावा funding इकट्ठा करने के और बहुत सारे मेथड हैं। आप देखते हैं शार्क टैंक जैसा प्रोग्राम है, पर वो टोटली स्क्रिप्टेड है। ऐसे बहुत सारे तरीके हैं जिससे funding हासिल की जा सकती है। अगर आप बिजनेस में एक्सपेंशन करना चाहते हैं और आपको funding की जरूरत है तो funding से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी मेरे चैनल पर हैं, उनको देखें या अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स में हमें लिखें ताकि हम जान सकें कि आप funding के बारे में क्या जानना चाहते हैं। या अगर आप मुझसे पर्सनली मिलकर कंसल्टिंग करके funding के बारे में बहुत कुछ जानना चाहते हैं और अचीव करना चाहते हैं तो आप बोर्ड पर दिए हुए नंबर पर कॉल करें ताकि मेरी टीम आपको एक अपॉइंटमेंट फिक्स कर दे और हम मिलकर funding के बारे में बात करें। यहां पर बोर्ड पर दो नंबर दिए हुए हैं, इनमें से किसी भी नंबर पर आप कॉल करके startup funding के बारे में, बिजनेस एक्सपेंशन funding के बारे में, बिजनेस एक्सेलरेशन funding के बारे में, crowdfunding के बारे में या funding के किसी भी मेथड के बारे में मुझसे समझ सकते हैं और अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करके नेक्स्ट लेवल जा सकते हैं। कोई भी informative video मिस ना हो उसके लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।